Hey guys, I'm Shuchi and welcome to India Glitz Bollywood. Comedy drama serial तारक महता का उल्टा चश्मा करीब 14 सालों से लोगों का मनुरंजन कर रहा है. वहीं बीते कुछ समय में कई actors इस serial में replace भी हुए हैं. तो अब actor शैलेश लोधा के भी serial छोड़ने की खबरे सामने आई हैं. या यू कहें कि उनकी जगह अब सचिन श्रॉफ तारक महता की किरदार में नज़राएंगे. सचिन श्रॉफ टीवी जगत में जाने माने actor हैं और टेलिविजन के कई popular shows में नज़रा चुके हैं. actor आखरी बार OTT की popular web series, आश्रम और टीवी शो गुम है किसी के प्यार में राजीव की भूमिका में नज़राएं थी. एक interview के दौरान serial के makers असीत मोधी ने कहा हां हम अपने show में सचिन श्रॉफ को कास्ट कर चुके हैं. सचिन इस show में शैलेश लोधा की जगह आ रहे हैं. सचिन ने shooting भी शुरू कर दी है. हमने शैलेश लोधा के साथ काफी बातचीत करने की कोशिश की, पर उन्होंने show छोड़ दिया. जाहिर सी बात है कि ups and down तो आते ही रहेंगे. लेकिन अब इसमें viewers को तो इंतजार नहीं करा सकते. और हमें किसी को तो तारक महता की जगह लाना ही था. बस यही विश करते हैं कि लोग सचिन को भी तारक महता के किरदार में उतना ही प्यार दें. और ये show साल दर साल चलता र जाहि कि कि लेखा आई साल चलता हैं कि लेकिसा।